नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त मोटिवेशनली स्पीकर सोहल कुमार सोनी एक बार फिर से अपने चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों पिछले वीडियो में आप लोगों ने बहुत प्यार दिया और मेरी इस मुहीम के साथ आप लोग जुड़े और मेरा वादा है दोस्तों कि इस मुहीम में जुड़ने से आपको बहुत ही फायदा मिलेगा हमारी मुहीम ये है कि जो भी लोग जिनका दिल तूटा है और भी बहुत सारी चीजे जो लाइफ में उतने सक्सेज नहीं है हमारा मकसद इस चैनल का मकसद सिर्फ ये है कि हम अपने चैनल के माध्यम से उन लोगों के साथ हों इनका दिल तूटा है जो किसी भी कारण से अपनी जिन्दगी में आगे नहीं बर पा रहे है तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है काफी यूनिक टॉपिक है आज हम लोग बात करेंगे जिस टॉपिक पे वो बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है और इस टॉपिक का सबसे important role क्या है वो मैं भी discuss करता हूँ तो इसको आपने सुना होगा इनसान जो है गलतियों का पुटला होता है अगर इनसान गलतिया ना करे तो वो भगवान की स्रेनी में आ जाता है हम सारे लोग कही न कहीं अपने पाश्ट में बहुत सारी गलतिया करते हैं जब पढ़ाई का समय होता है तो साथ हम उस समय मन लगा के पढ़ते नहीं लेकिन दोस्तों समय अपने इसाब से अपनी गती से चलता जाता है और एक दिन हम लोग भविस्त की ओर बढ़ते चले जाते हैं अब दोस्तों बहुत ही महान वैज्ञानिक आइंस्टाइन ने कहा था कि हम अगर परकास की तेज गती की यान बना लें तो हम फ्यूचर में जा सकते हैं लेकिन परकास सर्त यह है कि वह यान जो होनी चाहिए वह परकास की गती से तेज चलनी चाहिए दोस्तों इसके अलाबा एक बहुत ही फेमस वैज्ञानिक है बहुत ही अच्छे वैज्ञानिक है जोने स्टीव नोने स्ट्री ब किताब लिकी थी ठियोरी और वह बहुत होही हाँ लिया और इस्टिविन हौकिंग्स ने हम इन्सानों के दिमाग को हिला के रख दिया उनकी थियरी के द्वारा और वो थियरी ये थी कि हम किसी भी हालात में पास्ट में नहीं जा सकते हैं क supreme पास्ट में जाने का मतलब होता है कि अगर कोई time machine हमें मिल जा है अगर एक time machine हमारे पास हो तो हम अपने past में जाके क्या क्या करना चाहेंगे तो जाहिर सी बात है आपने भी सोचा होगा इस चीज के बारे में अगर हम सारे लोगों को आपको past में मिल जाए तो हम अपने बच्पन की उन गलतियों को जो past में हमने गलतिया किये उन सारी गलतियों को हम वो गलतियों को सही करना चाहेंगे कि हमारा future आने वाले समय में काफी अच्छा हो लेकिन दोस्तो ऐसा possible नहीं है आइस्टाइन और इस्टिविन होकिंग की थियोरी के दोवारा हम किसी भी हालात में पाश्ट में नहीं जा सकते हैं यानि जो हमारा पल है वो काफी कीमती है दोस्तों तीन चीज़े हैं हमारे life में पहला है past दूसरा है future और तीसरा है present आइये सबसे पहले past बारे में जानते हैं अर्भी मैंने को मिस सबसे पहले नही quanto हम redden चाहता ऑँ आपको भी चाहता हो दुनिया की सबसे चीज़ ही दुनिया की सबसे अच्छी चीज होती है कि हमारा future हमारे हाथ में है इन हाथ की रेखाओं में हमारी future चुपी हुई है और दुनिया की सबसे बुड़ी चीज क्या है कि हमारा future हमारे हाथ में है दोस्तों हम सारे लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से अपना प्रजेंट भीताना होगा क्योंकि आज जो प्रजेंट है वही जाके पास्ट होगा और आज जो प्रजेंट में हम लोगों ने काम किया है हम लोगों ने जो तैयारियां किया है हम लोगों ने जिस तरीके से जिन्दगी को जिया है वही हमारा फ्यूचर डिसाइड करे हैं और लोग कहां तक पहुंचेंगे दोस्तों बहुत सारी थियोडी हैं बहुत सारी चीजे हैं कि जिसको करने के बाद अगर हम अपनी चीजों को लगतार हम मोटिविशनल वीडियोस देख रहे हैं सिर्फ मेरी मत देखें अगर मैं आपको जादा पसन नहीं हो बहुत सारे लोग हैं उनकी वीडियोस देखिए आप लगतार अपने आपको बुष्ट अप रखिए जो हो गया उसको किसी भी हालात में नहीं बदला जा सकता है लेकिन जो होने वाला है वो हम डिसाइट करेंगे कि आज मेरा हमारा फ्यूचर क्या होना चाहिए तो दोस्तों अपना फ खुबसूरत फ्यूचर के लिए एक बाहे फिला के हम उसका इंतजार करें उसके लिए हमें आज की में ही जीना होगा तो जो भी अपरचुनिटीज है आपके पास वो आज है जो भी चीजे है वो आज है जो भी मौका है आपके पास वो आज है आज को अपना सही बनाई है आपका अपने आप से हो जाएगा धन्य बाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए अंत में मैं आप से ये कहना चाहूंगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हो और आप हमारे मुहीम से जुनना चाहते हैं तो दो साल का समय है दो साल का टारगेट है आपके पास मैं पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ दो साल के अंदर आप जिस इस्तिती में है अगर उसे बहतर इस्तिती में पहुंचते हैं आप अपना नाम अपने सिटी का नाम अपना इमेल आईडी हमारे नीचे कमेंट सेक्शन में आप उसको इंटर करें हमारी एक ट समर्थ है उस समर्थ से आप लोगों की मदद करना स्टार्ट करिए क्योंकि एक एक व्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण होता है अगर आपके पास समर्थ है तो लोगों की आप मदद करिए और आगे बढ़िए वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं अगल